आपके पूरे परिवार की जान खतरे में पड़ सकती है बस एक छोटे सला परवाही की बजा से पंजाब के छोव लोग बिना मोत के मारे जाते हैं ओभी एक फ्रीज के फटने से चौकाद देने वाली खबर है जिस फ्रीज का परियोग हमने अपने परिवार को सुखी रखने कैसे फ्रीज फट जाता है हमें फ्रीज घर में कैसे रखना चाहिए आपने देखा होगा कि फ्रीज के पीछे एक कमप्रेसर लगा होता है इस कमप्रेसर से गैस निकलता है और इस गैस को बाहर निकलने के लिए फ्रीज के पीछे जगह होना आवसक है लेकिन हम क्या करते है अपने फ्रीज को दिवाल से सटा कर रख देते हैं यही वह अगलती है जिसकी बजह से कंप्रेसर फट जाता है और फ्रीज बलाश्ट कर देता है अगर आपके फ्रीज के कंप्रेसर से बहुत ज्यादा आवाज आ रहा हो तो तुरंत अपने फ्रीज का सर्वीसिं करा लेना चाहिए चलिए देखते हैं कि अपने घर में फ्रीज को कैसे रखे ताकि कोई भी द्रगटना न हो यह यह फ्रीज है और इस फ्रीज के यह साइड जो है इधर भी छोड़ा गया जगह इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें काफी जगह छोड़ा गया है यह साइड वला जगह है लेकिन आपको इस परसन में नहीं ज्यादा इस परसन में ध्यान देना है यहां से आपको दिखाई दे रहा होगा कि कम से कम इतना जगह खाली है और इतना जगह छोड़ देंगे आप मतलों कि 7 से 8 इंच या 10 इंच लगबंग छोड़ेंगे जगह तो इस कंप्रेसर से जो हवा होगा बाहर निकल जाएगा और दुरुहटना से आप भी बस सकते हैं किर्पियात अपने फ्रीज को इतना गैप मतलों दिवाल से हटा कर जुरूर रखें आइसे रखने से आप दुरुहटना से बस सकते हैं तो फ्रीज को कभी भी आइसे इतना दिवाल से दूर रखना चाहिए जब आप पहली बार फ्रीज खर देने जाते हैं तो उस किताब में भी अलिखार आता है जो फ्रीज के साथ मिलता है लेकिन हम लोग ध्यान नहीं देते हैं किर्पया करके इस वीडियो के इतना सेर करे ताकि यह जानकारी सब ही को मालूम चले और सब लोग बहुच सके धन्यवाद